हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है Fertilizer के बारे में है कि कौन-कौन से ऐसे Organic Fertilizer होते हैं जो हम अपने प्लांट के लिए बना सकते हैं और वो हमें फ्री में ही हमारे kitchen waste से ही मिल जाते हैं, जो हम ऐसे ही बेकार समझ के फेंक देते हैं। उन्हीं का यूज़ करके मैं आज Fertilizer बनाऊंगी। तो आइए देखते हैं। ये है पांच Fertilizer जो kitchen waste जो हम ऐसे ही फेंक देते हैं, तो उसका यूज़ आप अपने प्लांट में कीजिए। इनमें बहुत सारे जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे प्लांट को नीड होती है वो मिल जाते हैं। तो देखिए ये जितने भी छिलके हैं ये सभी चीज़ें हमारे किचन में यूज़ होती हैं। और सबसे पहले देखिए ये है ऑनियन, जहाँ जो प्याज के छिलके होते हैं। उसके बाद देखिए ऑरेंज के छिलके हैं, संतरे के, और देखिए मटर जो, जो पी होता है उसके छिलके हैं, बनाना जो, जो केला होता है उसके हैं, और आलू जो, जिसको पोटैटो बोलते हैं। सभी को मैंने तीन चार दिन के लिए भिगो के रखा था पानी में। और देखिए तीन चार दिन के बाद सर्दी का मौसम है, गर्मी में तो एक दिन में ही ऐसा हो जाता है। तो देखिए अभी मैं पानी इनका निकाल के बता रही हूँ। तो देखिए ये पानी जो मैंने डाला था बिल्कुल जो है रेड कलर का हो गया। तो ये अभी इसमें क्या है, calcium, potassium, magnesium, iron, copper और मैनी मोर जो प्लांट की रिक्वायरमेंट होती है, जो खासकर जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं तो उनमें आप दे सकते हैं इसको। और देखिए दूसरा है ये जो आलू के छिलके होते हैं, तो हम ऐसे ही फेंक देते हैं, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो इनको थोड़े देर के लिए भिगो के रखिए, एक दो दिन के लिए, जैसे मैंने अलग अलग किया था। और आप इन सभी छिलकों को एक साथ भी भिगो सकते हैं। और देखिए ये है आलू के छिलकों का, इसमें पोटाशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और विटामिन होते हैं। देखिए तीसरे नंबर पे है ये संतरे के छिलके, जो ऑरेंज जो पील होते हैं, इसमें भरपूर मात्रा में देखिए पोटाशियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस और एसिडिक तत्व होते हैं जो सॉइल हमारी जो प्लांट पसंद करते हैं, एसिडिक सॉइल जैसे हिबिस्कस या जो एक्सोरा वगैरह है, तो उस तरह के प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और इनको आप मिट्टी में तो डाल ही सकते हैं और प्लांट पे इन पानी में डाल के इनका स्प्रे भी कर सकते हैं। ये चौथे नंबर पे है ये बनाना पील। बनाना पील भी जो है बहुत ही अच्छा होता है फ्लावरिंग प्लांट के लिए। इसको आप इस तरीके से भिगो के या जो इनके जो छिलके होते हैं इनको सुखा के इनका चूरा बना के भी आप मिट्टी में डाल सकते हैं। तो देखिए ये इनका जो ब्लैक ब्लैक पानी आपको दिख रहा है जब ब्राउन कलर का, इसमें जो है भरपूर मात्रा में पोटाशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, कैल्शियम है जो फ्लावरिंग को बूस्ट करने में जो है हेल्प करता है प्लांट को। तो देखिए ये लास्ट नंबर पे है ये पीज या जो मटर के छिलके होते हैं, इनमें ज़्यादा कुछ तो नहीं होता है मगर फिर भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है Plants के लिए। इसमें भी विटामिन ए और सी होता है और कैल्शियम होता है जो हमारे प्लांट को भी ज़रूरत होती है। तो देखिए इसको आप मिट्टी में डाल सकते हैं। ऐसे ही फेंकने के बजाय आप अपने प्लांट में इनका यूज़ कर सकते हैं और जो हमारे प्लांट हैं काफ़ी हेल्दी रहेंगे। तो देखिए अभी मैं इन सभी को जो है बारी-बारी आपको देख के बताऊंगी कैसे आपने इनका यूज़ करना है। और देखिए ये सबसे पहले प्याज का जो मैंने बनाया था लिक्विड Fertilizer, उसको मैंने देखिए एक ही गिलास बनाया था, तो उसको मैंने एक लीटर पानी में डाइल्यूट करके मैं अभी जो मेरे विंटर फ्लावरिंग प्लांट है उनको दे रही हूँ। और देखिए, ये मैं इनको भी दे रही हूँ जो हिबिस्कस के प्लांट हैं। तो आप किसी भी प्लांट में इनका यूज़ कर सकते हैं। ये नहीं है कि इसको नहीं देना है, उसको नहीं देना है। आप फ्लावरिंग प्लांट को दे सकते हैं, इंडोर प्लांट को दे सकते हैं। क्वांटिटी जो है गमले के हिसाब से या प्लांट के साइज़ के हिसाब से दे सकते हैं। जहाँ जो जब भी देना है मिट्टी सूखी होनी चाहिए। देखिए ये मैं मरलेस लिली को दे रही हूँ, तो आप किसी भी प्लांट में इनका यूज़ कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे देखिए आलू के जो एक ग्लास मैंने बनाया था इसका Fertilizer, तो देखिए ये मैं दे रही हूँ इसका जो मेरे प्लांट है पेंटास के, तो देखिए मैंने तीनों को दे दिया। तो देखिए ये फ्लावरिंग प्लांट है, तो ये काफ़ी इनकी जो फ्लावरिंग है बूस्ट होगी इससे और अच्छे से ये और फ्लावरिंग करेंगे। तो बनाना पील का जो Fertilizer होता है फ्लावरिंग प्लांट के लिए तो काफ़ी बेस्ट होता है, इसमें जो फ्लावरिंग हमारे प्लांट की बूस्ट होती है। और देखिए मैं दे रही हूँ पिटूनिया को, और ये तो सीजनल प्लांट है, आप किसी भी जो फ्लावरिंग प्लांट है उनको दे सकते हैं। जो हिबिस्कस है, जैसे एक्सोरा है, या जैसे जरबेरा है, जो भी आपका फ्लावरिंग प्लांट है, अडेनियम है, उनको आप दे सकते हैं। तो जो उनकी फ्लावरिंग है काफ़ी बूस्ट होगी और साथ में उनकी जो हेल्थ है वो भी अच्छी होगी। ये ऑरेंज है, ऑरेंज का जो मैंने लिक्विड Fertilizer बनाया था, तो इसको मैं मिट्टी में तो डालूंगी, साथ में स्प्रे करूंगी। मेरे जो हिबिस्कस के प्लांट हैं उनके जो कलियां बनी हुई हैं उनमें काफ़ी जो है मुझे छोटे छोटे कीड़े दिख रहे थे। तो मैं जो पेस्टिसाइड का जो यूज़ है बहुत ही कम करती हूँ अपने गार्डन में। मैं ज़्यादातर जो है जहाँ जो हैंड वाश होता है, जहाँ इस तरीके से जो ऑरेंज के छिलके होते हैं उनका इस तरीके से जो स्प्रे है मैं अपने प्लांट पे करती हूँ, कलियों पे जहाँ जहाँ जो पेस्ट लगे होंगे वहाँ वहाँ करना और पूरे प्लांट पे भी कर देना और थोड़ा सा मिट्टी में भी मिला देना है। और देखिए ये काफ़ी जो है सॉइल को भी एसिडिक बनाता है और जो हमारे हिबिस्कस के प्लांट होते हैं इनको एसिडिक सॉइल ही पसंद होती है। और देखिए जो इन पर पेस्ट होंगे वो भी हट जाएंगे। तो इसका भी यूज़ आप अपने प्लांट की सॉइल में भी कर सकते हैं और प्लांट के ऊपर स्प्रे भी कर सकते हैं, खासकर जो ऑरेंज का जो पील होता है। तो देखिए लास्ट में मैं जो मटर के छिलकों का पानी है इसको भी मैं दे रही हूँ। जो मेरे फ्लावरिंग प्लांट हैं ये सभी के सब परमानेंट प्लांट हैं, कुछ सीजनल है। तो इन जो भी जितने भी Fertilizer मैंने आपसे शेयर किए हैं तो इनको आप किसी भी प्लांट में दे सकते हैं, चाहे परमानेंट है, सीजनल है, चाहे इंडोर है, आउटडोर है, सभी में आप इनका यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार कर सकते हैं, पंद्रह दिन में एक बार कर सकते हैं, जब भी आपको टाइम मिले या जब भी आपके पास ये छिलके अवेलेबल हों तो दो दो तीन दिन के लिए भिगो के रख दीजिए, फिर एक दो लीटर में जैसे डाइल्यूट करके पानी तो फिर आप दे सकते हैं। तो इनका कोई जो है साइड इफेक्ट नहीं होता है, प्लांट को फ़ायदा ही होगा और आपके जो प्लांट है वो शाइन करेंगे। तो मैं तो हमेशा ही करती हूँ, देती हूँ अपने प्लांट को। तो जो बचा हुआ जो मटेरियल है ये, तो इसको आप जो हमारा कंपोस्टिंग बिन होता है उसमें डाल सकते हैं, इनसे बहुत ही अच्छी कंपोस्ट भी बनती है। तो देखिए मैं ऐसे ही करती हूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको like कीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।